Hi everyone, welcome back to Shraddha gallery. चलिए भाई, बहुत ही डिलीशियस टेस्टी हेल्दी रेसिपी बनाते हैं और आज के रेसिपी को पूरा देखकर ज़रूर लाइक करिएगा। Hey everyone, welcome back to Shraddha gallery. चलिए आज बिना चाशनी बिना मावा बहुत ही सुपर सॉफ्ट लड्डू बनाते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, एक खास ट्रिक है। तो चलिए रेसिपी बनाते हैं। सबसे पहले मैंने आधा कटोरी घी लिया है, तो हम पहले थोड़ा डालेंगे और उसके बाद में हम यानी जो आधा बचा है वो डालूँगी घी। तो उसी कटोरी से दो कटोरी मैंने नॉर्मल वाला रवा, जिसको सूजी कहते हैं, देखिए सूजी डाल दिया मैंने। अब दो कटोरी सूजी है तो आपको ना कंटिन्यूसली कम से कम चार या पाँच मिनट पहले अच्छे से रोस्ट करना है इसको। गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखना है और लो फ्लेम पर हमको कंटिन्यूसली चलाते हुए यानी जो रवा है इसको अच्छे से रोस्ट करना है। और फिर कम से कम चार मिनट बाद फिर से हम एक से डेढ़ चम्मच घी डालेंगे। ऐसा थोड़ा थोड़ा करके ही हम घी डालेंगे। बहुत अच्छा यानी स्वादिष्ट ये लड्डू बनते हैं फ्रेंड्स और फटाफट बनने वाले हैं। तो देखिए अब मैंने क्या किया है, एक कटोरी शुगर है तो शुगर का पाउडर बना दिया है, यानी शक्कर का पाउडर बनाकर यहाँ पर डालना है और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अभी आपको गैस ऑफ करना है। अब इसको ढक्कन लगा दीजिए और कम से कम हम इसको पाँच मिनट यानी ढककर रखेंगे। उसके बाद में गैस ऑन करना है। अब फिर से कंटिन्यूसली एक से दो मिनट हमको रोस्ट करना है और जो बचा हुआ घी है वो भी यहाँ डाल देंगे। तो कम घी में भी अच्छे लड्डू हम बना सकते हैं। आप थोड़ा ज़्यादा भी घी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बहुत अच्छी तरह से जो रवा है उसको मैंने रोस्ट कर दिया है। गैस को ऑफ कर देंगे। अब ये जो रवा है इसको हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और ये एक ख़ास ट्रिक है, इस ट्रिक से ज़रूर बना कर देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया लड्डू बने हैं। और जो पहली बार भी कुकिंग करे कर रहे हैं उनको भी ये आसानी से लड्डू बनाते आ जाएगा। मैंने क्या किया है आपने देख लिए है। इतना अच्छी तरह से आपको पीसना है, देखिए इस तरह से ये इतनी अच्छी तरह से बाइंडिंग हो जाता है और थोड़ा थोड़ा ऐसा घी छोड़ने लगता है। इस स्टेज पर अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं तो जो हमने मिश्रण बनाए उसमें एक दो चम्मच घी डाल दीजिए और मिक्सर में घुमाकर इस तरह से लड्डू बनाइए। बहुत ही बढ़िया लड्डू बने हैं, फटाफट बने हैं। आप यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डालकर ये लड्डू बना सकते हैं। मैंने बस थोड़ा थोड़ा पिस्ता लगाया है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ना सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं। एक आसान सी ट्रिक है ये, ज़रूर फॉलो करिएगा और मुँह में जाते ही घुल जाएँगे ये लड्डू। इतने सुपर सॉफ्ट बने हैं, कलर भी इनका ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है। तो चलिए भाई, आज की रेसिपी को फटाफट से लाइक कर दीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।